चलिए स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल मैथ्स अड्डा में। चलिए मैं हाजिर हो गया एक नया सेशन के साथ। आज हम करेंगे SK Jha NTPC practice set six, यानी कि SK Jha सर का जो प्रैक्टिस सेट है, प्रैक्टिस SK Jha सर का जो प्रैक्टिस सेट है एनटीपीसी का, प्रैक्टिस सेट एनटीपीसी का, तो सिक्स प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स करने वाले हैं और हम मैथ का क्वेश्चन करने वाले हैं। चलिए मैथ का क्वेश्चन हम करने वाले हैं। तो चलिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लें। क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस। क्वेश्चन नंबर इकतालीस में कह रहा है कि सोलह बत्तीस, सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ अट्ठाईस इस तरीके से है, ठीक है। इसका क्रम का ग्यारहवां अंक क्या होगा, ठीक है। आपको देखने ही से ये लग रहा है कि ये जीपी का क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, आप देखिए सोलह बत्तीस चौंसठ इसका दोगुना एक सौ अट्ठाईस है, ठीक है। सोलह यहाँ से हम कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास यहाँ क्या बचेगा, एक, ये अंक ग्यारहवां क्या होगा, सोलह यहाँ से कॉमन लेंगे तो यहाँ एक बचेगा, यहाँ पे दो बचेगा, यहाँ पे चार बचेगा, यहाँ पे आठ बचेगा, इसी तरीके से ग्यारह पद होगा, ठीक है। इसका ग्यारहवां पद निकालना है, ठीक है, ग्यारहवां पद निकालना है, ठीक है। तो आप देखिए ये सोलह हो गया। अब देखिए यहाँ पे ये हमारा क्या आ जाएगा, ये हमारा एक आ जाएगा। एन हमें कितना निकालना है, ग्यारह पद। अगर हम आर की बात करें तो आर क्या हो जाएगा, चार बट्टा दो यानी कि दो, ठीक है। ये चार बट्टा दो यानी कि दो, और टी एन ग्यारह, ग्यारह हमको निकालना है तो निकालेंगे ए टी एन का, इसका फॉर्मूला होता है टी एन बराबर A R N minus one, ठीक है। तो चलिए इसको क्या करते हैं, तो टी ग्यारह हमको निकालना है तो ए सोलह हमारे यहाँ पे गुना में है, ठीक है, तो सोलह को गुना में रखते हैं, ठीक है। अब देखिए ए यानी कि वन, are यानी कि दो के पावर एन माइनस वन यानी कि ग्यारह माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, सोलह गुना दो के पावर दस, ठीक है। दो के पावर दस कितना होता है, दो के पावर दस कितना होता है, इसको गुना करेंगे सोलह गुना दो के पावर दस, आप गुना कीजिएगा दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, तो बत्तीस का स्क्वायर क्या हो जाएगा, इसको दो दूना चार दो तीन छः, तीन दूनी छः, तीन तीन के नौ, चार छः छः बारह के दो हाथ में एक नौ एक दस, एक हज़ार चौबीस चौबीस को सोलह से गुना कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए इसको गुना कर ही देते हैं, एक हज़ार चौबीस को अगर सोलह से गुना करेंगे तो छः चौक चौबीस के चार दो छः दूना बारह दो चौदह के चार एक छः जीरो जीरो एक छः एकम छः एक चार चार एक दो दो एक जीरो जीरो ये, तो चार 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 आठ दो एक तीन छः, यानी कि सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी हमारा सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, तो ऑप्शन बी, सोलह हजार तीन सौ चौरासी, यानी कि ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस। क्वेश्चन नंबर बयालीस कह रहा है कि साढ़े चार परसेंट प्रति वर्ष की दर से चार वर्ष छः महीने में चौबीस सौ रुपया पर प्राप्त होने वाले साधारण ब्याज क्या होगा। सबसे पहले लिखिए, हमारे पास रेट दिया हुआ है, हमारे पास क्वेश्चन में रेट दिया हुआ है फोर पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। उसके बाद टाइम दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है चार वर्ष, चार वर्ष छः महीना, ठीक है। चार वर्ष छः महीना को हम क्या लिख सकते हैं, चार प्लस छः महीना, तो छः बट्टा बारह लिख सकते हैं, तो छः दूनी बारह यानी कि चार प्लस एक बटा दो यानी कि चार पूर्णांक एक बटा दो वर्ष, ठीक है। तो ये हमारा टाइम हो गया चार पूर्णांक एक बटा दो वर्ष, यानी कि चार दूना आठ एक नौ बटा दो, इसको नौ बटा दो ही लिख लीजिए, नौ बटा दो वर्ष, ठीक है। हमारे पास मूलधन दिया हुआ है, प्रिंसिपल दिया हुआ है चौबीस सौ रुपया, चौबीस सौ रुपया प्रिंसिपल दिया हुआ है। हमसे क्या पूछ रहा है, सिंपल इंटरेस्ट क्या होगा, ठीक है। तो सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है, देखिए सिंपल इंटरेस्ट बराबर होता है पी आर टी अपॉन सौ, यानी कि प्रिंसिपल रेट टाइम बटे हंड्रेड, ठीक है। तो प्रिंसिपल हमारे पास कितना दिया हुआ है, प्रिंसिपल हमारे पास चौबीस सौ दिया हुआ है, तो चौबीस सौ गुना रेट साढ़े चार परसेंट दिया हुआ है, तो साढ़े चार परसेंट लिख लीजिए। टाइम हमारे पास दिया हुआ नौ बटा दो, तो नौ बटा दो को बटे सौ से भाग कर देंगे, ठीक है। अब देखिए ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गया, ठीक है। अब यहाँ पे आ गया चौबीस गुना फोर पॉइंट फाइव इंटू नौ, ये दो आ जाएगा नीचे, तो नीचे दो आ गया, ये दो से चौबीस कट गया बारह बारह में, ठीक है। अब इसको गुना कीजिएगा बारह को और पैंतालीस, फोर पॉइंट बारह चौक अड़तालीस और बारह पाँच साठ, यानी कि ये हो जाएगा चौवन गुना अड़तालीस छः, चौवन गुना नौ, नौ चौक छत्तीस के छः हाथ में तीन, नौ पचे पैंतालीस और तीन अड़तालीस, यानी कि चार सौ छियासी रुपया हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन, ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। Question number forty three, question number forty three कह रहा है कि यदि इकतीस गुना तेईस का मान सात सौ तेरह है, ठीक है, तो हमको बोल रहा है तो तीन सौ दस गुना zero point zero two three का मान क्या होगा, ठीक है। यानी कि इकतीस गुना तेईस का मान सात सौ तेरह दिया हुआ है, तो हमको इसका मान पूछ रहा है, ठीक है। तो इसका मान निकालना कैसे निकालेंगे, तीन सौ दस गुना zero point zero zero two three का मान हो गया तेईस बट्टा इसको एक हज़ार लिख सकते हैं, ठीक है, तेईस बटा इसको एक हज़ार लिख सकता हूँ। अब एक जीरो से एक जीरो कट गया तो ये हो जाएगा इकतीस गुना तेईस बट्टा सौ, ठीक है। और देखिए इकतीस और तेईस का मान कितना दिया हुआ है, इकतीस गुना तेईस का मान कितना दिया हुआ है, सात सौ तेरह दिया हुआ है, तो सात सौ तेरह बटा सौ करेंगे तो इसका मान क्या आ जाएगा, सेवन पॉइंट वन थ्री हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवालीस। क्वेश्चन नंबर चौवालीस कह रहा है कि यदि त्रिभुज एबीसी तथा त्रिभुज डीईएफ समरूप त्रिभुज है, ठीक है, त्रिभुज एबीसी और त्रिभुज डीईएफ ये समरूप त्रिभुज है, ठीक है, जिसमें बीसी का मान, बीसी का मान चार सेंटीमीटर दिया हुआ है और ईएफ का मान सात सेंटीमीटर दिया, ईएफ का मान सात सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। और त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल, त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल एक सौ चौवालीस वर्ग सेंटीमीटर दिया हुआ है, वर्ग सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो त्रिभुज डीईएफ का क्षेत्रफल हमसे पूछा। देखिए मान लीजिए ये ए बी सी समरूप त्रिभुज है डी ई एफ, ठीक है। अब देखिए कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज है त्रिभुज डी ई एफ के, ठीक है। और इस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, एक सौ चौवालीस वर्ग सेंटीमीटर। तो त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल पूछा है, तो क्या करेंगे, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बट्टे त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल बराबर कर देंगे बी सी और ये बी सी का मान दिया हुआ चार सेंटीमीटर और ई एफ का मान सात सेंटीमीटर। तो क्या कर देंगे, बी सी बटा ई एफ का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, एक सौ चौवालीस, तो एक सौ चौवालीस बट्टा त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल, ठीक है, त्रिभुज एबीसी का डी एफ का क्षेत्रफल। अब देखिए बीसी का मान हमारे क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, चार, तो चार लिख देंगे, और ई एफ का मान सात सेंटीमीटर दिया हुआ था, सात, इसका स्क्वायर। अब देखिए अब एक सौ चौवालीस बटा ये हो गया, तो क्या हम इसका मान नहीं निकाल लेंगे, बिल्कुल निकाल लेंगे। तो त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, ये अगर इधर आएगा तो ये इधर गुना हो जाएगा, तो गुना होगा तो होगा एक सौ चौवालीस गुना ये सात का स्क्वायर तो उनचास, और ये चार का स्क्वायर तो सोलह, तो सोलह से एक सौ चौवालीस नौ बार में कट जाएगा, सोलह नवा एक सौ चौवालीस, और नौ को उनचास से गुना करेंगे तो नौ नवा इक्यासी के एक, हाथ में एक, नौ चौके छत्तीस और आठ यानी चौवालीस, यानी चार सौ इकतालीस सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस कह रहा है कि यदि under root zero point zero one six nine गुने एक्स बराबर वन पॉइंट थ्री हो तो एक्स का मान ज्ञात करना। एक्स का मान कैसे निकालेंगे? सबसे पहले क्या करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों तरफ हम वर्ग कर देंगे। स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर जब दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये रूट से बाहर आ जाएगा, zero point zero one six nine गुना एक्स हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, तेरह का स्क्वायर क्या होता है, एक सौ उनहत्तर और दो पे जीरो लग जाएगा। अब देखिए एक्स का मान हमको निकालना है तो इसको भाग दे देंगे वन पॉइंट सिक्स नाइन को zero point zero one six nine से भाग दे देंगे। अब देखिए जब हम वन पॉइंट सिक्स नाइन को zero point zero one six nine से भाग देंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, हमारे पास आंसर आ जाएगा सौ। ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, या अब मान लीजिए नीचे वाला कितना से गुना कीजिएगा, या इसको ऊपर नीचे आप गुना कीजिएगा तो नीचे वाले को देखिएगा, नीचे वाले को इस तरीके से गुना करना होगा ताकि ये बाहर आ जाए। तो बाहर आने के लिए इसे एक दो तीन चार, चार यानी कि एक दो तीन चार, दस हज़ार से ऊपर नीचे गुना कर दीजिए। जब दस हज़ार से ऊपर नीचे गुना कीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा, वन सिक्स नाइन सोलह हज़ार नौ सौ और ये हो जाएगा एक सौ उनहत्तर, तो एक सौ उनहत्तर से एक बार में कट जाएगा तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा सौ। ठीक है, तो इस तरीके से देखते हैं question number forty six. Question number forty six कह रहा है कि यदि एक्स वाई और जेड, एक्स वाई और जेड चार सौ पंद्रह रुपया के वार्षिक किराए पर एक खेत लेते हैं। एक्स उस खेत में पच्चीस गायों को, एक्स क्या करता है, पच्चीस गायों को छः महीना के लिए रखता है। ठीक है, एक्स वाई जेड छः महीना के लिए रखता है। वाई चालीस गायों को, चालीस गाय को आठ महीना के लिए रखता है। ठीक है, और जेड तीस गाय को पूरे वर्ष, यानी कि पूरे वर्ष माने महीना, ये देखिए ये मंथ है, पच्चीस को छः से छः महीना, ये आठ महीना, ये बारह महीना। ठीक है, तो इन लोगों का रेशियो कितना, पच्चीस छक्के डेढ़ सौ, आठ चौके बत्तीस, तीन सौ बीस और बारह तीन छत्तीस, तीन सौ साठ, एक जीरो एक जीरो काट दीजिए तो ये कितना हो गया, पंद्रह बत्तीस और छत्तीस रेशियो। ठीक है, अब कह रहा है कि y का हिस्सा कितना होगा, यानी कि y का पूरे वर्ष में कितना, चार सौ पंद्रह रुपया। ठीक है, चार सौ पंद्रह रुपया का, तो y का हिस्सा कितना होगा, तो y का हिस्सा क्या होगा, बत्तीस बट्टा पंद्रह, बत्तीस और छत्तीस को जोड़ेंगे, पंद्रह प्लस बत्तीस प्लस छत्तीस को जोड़ के चार सौ पंद्रह से गुना कर देंगे। तो चलिए बत्तीस बट्टा पाँच दो सात, सात छः तेरह के तीन, तीन, तेरह के तीन हाथ में एक एक दो, तीन दो पाँच, पाँच तीन आठ, तिरासी गुना चार सौ पंद्रह, ठीक है। तो चलिए अगर आप भाग दीजिएगा तो पाँच तिया पंद्रह, यानी कि ये कट जाएगा पाँच बार में, तो पाँच दूनी दस के जीरो कैरी एक, पाँच तिया पंद्रह एक सोलह, यानी वाई का किराया कितना था तो एक सौ साठ वाई का किराया हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस कह रहा है कि चार हजार बयालीस में, चार हजार बयालीस में कौन सी छोटी संख्या, जो छोटी से छोटी संख्या जोड़ी जाए जिससे यह पूर्ण वर्ग बन जाए। तो पूर्ण वर्ग के लिए क्या जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए हम जानते हैं कि चार हजार बयालीस संख्या है, इसका मतलब है कि अगर आप ऑप्शन से भी जाएंगे ना तो ये साठ के ऊपर का ये स्क्वायर है, ठीक है। तो साठ के ऊपर का स्क्वायर है, तो देखिए चौंसठ का स्क्वायर जो होता है ना चार हजार छियानवे होता है, ये साठ से ऊपर का स्क्वायर बनेगा, ठीक है। इसका मतलब है कि चौंसठ का स्क्वायर हम जानते हैं कि चौंसठ का स्क्वायर चार हजार छियानवे होता है, तो ये चार हजार बयालीस है, तो चार हजार बयालीस को उससे माइनस कर दीजिए तो छः में से दो गया चार और नौ में से चार गया पाँच, यानी कि अगर चौवन इसमें ऐड कर दिया जाए, चार हज़ार बयालीस में अगर चौवन को ऐड कर दिया जाए तो ये संख्या पूर्ण संख्या वर्ग बन जाएगा, तो चौवन ही हमारा आंसर होगा, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस कह रहा है कि चार वर्ष बाद एक परिवार के दो सदस्यों की कुल आयु चौंसठ वर्ष, चार वर्ष बाद और चार वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात तीन अनुपात एक था, तो उन दोनों में छोटे वाले की आयु ज्ञात करना। देखिए चार वर्ष पहले, चार वर्ष पहले और चार वर्ष बाद, चार वर्ष बाद आयु का अनुपात कितना है, तीन अनुपात एक है। बात को समझिएगा, चार वर्ष पहले और चार वर्ष बाद तो कितना वर्ष होगा, ये टोटल आठ, टोटल आठ वर्ष होगा, ठीक है। अब कह रहा है कि इन दोनों का, दोनों सदस्यों की कुल आयु चौंसठ वर्ष है, ठीक है। दोनों का कुल आयु जो है वो चौंसठ वर्ष है। मान लीजिए Three x plus three x plus आठ हो जाएगा एक का, दूसरे का एक्स प्लस आठ हो जाएगा। अब इन दोनों का योग जो है वो आपका दिया हुआ है चौंसठ के बराबर है, तो जोड़ दीजिए थ्री एक्स प्लस आठ प्लस एक्स प्लस आठ का मान चौंसठ वर्ष कर दीजिए, तो फोर एक्स प्लस सोलह का मान चौंसठ वर्ष हो गया, तो फोर एक्स चौंसठ माइनस सोलह, तो आपका फोर एक्स का मान कितना हो जाएगा, चौंसठ है तो अड़तालीस, तो एक्स का मान बारह वर्ष आ गया। अब देखिए एक्स का मान बारह वर्ष आ गया, तो हमसे पूछा है कि चार वर्ष पहले उनके आयु का अनुपात इतना था, तो उन दोनों में से छोटे वाले आयु की उम्र क्या होगी, तो बारह प्लस चार यानी कि सोलह वर्ष होगी। तो ऑप्शन कौन सा सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न सबसे बड़ी है। ऑप्शन दिया हुआ है ए आठ बटा उन्नीस, आठ बटा उन्नीस को जब हम भाग देंगे तो ये आपका zero point zero point four two के आसपास आएगा, ठीक है। ऑप्शन बी को भाग देंगे नौ बटा बाईस को, तो ये आएगा जीरो पॉइंट फोर जीरो, ठीक है। ऑप्शन सी हमारा दस बटा तेईस है, जब दस बटा तेईस को हम भाग देंगे तो ये आप, आपका आएगा जीरो पॉइंट फोर थ्री के आसपास। और ऑप्शन डी आपका ग्यारह बटा चौबीस है, ग्यारह बटा चौबीस को भाग देंगे तो ऑप्शन हमारे पास जीरो पॉइंट फोर फाइव आएगा। तो सबसे बड़ी संख्या पूछा है, तो सबसे बड़ी संख्या हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास जो दिया हुआ है, ठीक है। दूध के एक जार में चालीस परसेंट पानी है, इसके एक हिस्से को दूसरे दूध से बदला जाता है जिसमें उन्नीस परसेंट पानी है। अब पानी का प्रतिशत छब्बीस परसेंट है, तो दूध की मात्रा को बदला गया, कुछ नहीं, इसको एलिगेशन मेथड में लगाइए। चालीस परसेंट है और उन्नीस परसेंट है और छब्बीस, तीनों जब एक समान हो तो एलिगेशन मेथड लगा दीजिए। उन्नीस में से छब्बीस गया सात, छब्बीस में से उन्नीस गया सात और चालीस में से छब्बीस गया चौदह, सात दूनी चौदह यानी कि एक रेशियो दो, तो बदला हुआ रेशियो क्या आ जाएगा, दो बट्टा एक दो तीन, बदला हुआ रेशियो हमारे पास दो बट्टा तीन आ जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए, अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होता रहूँगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।